जैसे कि हम देख सकते हैं, बहुत बड़ा इशू है फास्ट बॉलर्स के साथ। उनका हेड बाहर की तरफ फॉल होता है और उनका बॉडी alignment स्ट्रेट नहीं रहता और उनका आगे वाला पैर भी बाहर की तरफ फॉल होता है, उससे उनके नी पे स्ट्रेस आता है, तो इससे इंजरी के चांस भी बढ़ जाते हैं और उनकी बॉलिंग की स्पीड भी धीरे हो जाती है और उनकी एक्यूरेसी पे भी फ़र्क पड़ता है। एक फास्ट बॉलर का एक्यूरेट होना बहुत ज़रूरी है। इस केस में अपन देख सकते हैं, इस फास्ट बॉलर का head position towards the point की तरफ जा रहा है at the time of delivery और फ्रंट फुट लैंडिंग के टाइम इनका पैर अराउंड गली की तरफ जा रहा है और आप देख सकते हो पूरा लोड बैक पे और नी पे आ रहा है। इससे इंजरी के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं और एक्यूरेसी भी चली जाती है और बॉलिंग स्पीड भी बहुत कम हो जाती है। तो इसके लिए हमने एक ड्रिल बनाई है। दो फीट की दूरी पर हमने दो लंबी रोप ले ली है और बॉलर को बोला गया है पूरे रनअप से बॉल डालने के लिए। तो जैसे कि आप देख सकते हो, ये सेम बॉलर दो फीट की रोप के अंदर आके बॉल डालता है तो इसका हेड पोजीशन एकदम स्ट्रेट आ रहा है टूवर्ड्स द टारगेट और फ्रंट फुट लैंडिंग भी परफेक्ट आ रही है। तो इससे इसके एक्यूरेसी पे भी बहुत फ़र्क पड़ेगा और स्पीड पे भी बहुत फ़र्क पड़ेगा और इंजरी के चांसेस भी बहुत कम हो जाएंगे। तो ये बहुत बढ़िया ड्रिल है आपके body alignment, front foot landing और हेड पोजीशन को स्ट्रेट करने के लिए। Thank you for watching.